नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि सिपकैल D3 सैशे का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है सिपकैल D3 सैशे को कैसे लेना चाहिए और सिपकैल D3 सैशे की वज़़ से क्या साइड एफेक्स हो सकते हैं और यहां भी डिसकस करेंगे की सिपकेल D3 सैशे को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। सिपकेल D3 एक ब्रेंड नेम है। सिपकेल D3 सैशे के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन कॉलिकलसिफेरोल 60,000 इंटनाशनल यूनित होता है। विटामिन D3 को कॉलिकलसिफेरोल के नाम से भी जाना जाता है। सिपकेल D3 सैशे का उप्योग शरीर में विटामिन D की कमी को दूर करने के लिए किया जाता है। विटामिन D शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है। शरीर में विटामिन D की कमी होने पर भी कैल्शियम की कमी हो सकती है, क्योंकि विटामिन D शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है, और शरीर में विटामिन D की कमी होने पर शरीर भोजन से कैल्शियम का अवशोशन अच्छी तरह से नहीं कर पाता है, जिसकी वज का 99% कैल्शियम हमारे शरीर की हड्डियों और दातों में स्टोर होता है और बचा हुआ 1% हमारे ब्लड में होता है जब हमारे ब्लड में कैल्शियम की कमी हो जाती है तब हमारा शरीर हड्डियों और दातों से कैल्शियम लेने लग जाता है जिसकी वजह से धीरे धीरे कमजोर होने लग जाते हैं हड्डियां कमजोर होने की वज़ा से हड्डियों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्रैक्चर हो सकता है कैल्शियम और विटामिन डी की कमी की वज़ा से दांतों की जड़े कमजोर हो जाती है और दांत भंगुर होकर तूटने लगते और छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होने पर उनके दांतों को निकलने में देरी हो सकती है, या लंबा समय लग सकता है, बच्चों में कैल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइट भी कम रह सकती है, और शरीर में कैल्शियम और विटामिन D की कमी होने पर शर सैशे को लेने की सला दे सकता है। रिकेट्स होने पर बच्चों की हड्डिया कमजोर होकर तेडी मेडी हो जाती है। और ओस्टियोमालिसिया होने पर हड्डिया कमजोर हो जाती है। और शरीर के जोरो, हड्डियों व मास्पेशियों में दर्द रहने की समस्या हो जाती है। किड्नी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में कैल्शियम और विटामिन D की कमी को होने से रोपने के लिए भी डॉक्टर सिपकेल D3 सैशे को लेने की सला दे सकते हैं। मा का दूद पीने वाले छोटे बच्चों में विटामिन D की कमी हो सकती है। मा का दूद पीने विटामिन D की का स्तर व्यक्तियों में सिपकेल D3 सैशे की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को सिपकेल D3 सैशे को लेने के बाद कोई भी असामान्य लक्षन होता है। तो आपको तुरंत ही डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। ज्यादा डोज में सिपकेल D3 सैशे को लेने की वज़े से शरीर में विटामिन D और कैल्शियम का स्तर अधिक हो सकता है। शरीर में विटामिन D और कैल्शियम का स्तर ज्यादा होना भी नुकसान दायक होता है। अब हम डिसकस करेंगे की सिपकेल D3 सैशे को कैसे लेना रेक्मेंडेर होता है। सिपकेल D3 सैशे को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। सिपकेल D3 सैशे को शाम के समय दूद में मिला कर लेना रिक्मेंडेर होता है। आम तोर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर सिपकेल D3 सैशे को सपता में केवल एक बार ही लेने की सला देते हैं और आच सपता तक लगातार लेने की सला दे सकते हैं। सिपकेल D3 सैशे की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको सिपकेल D3 सैशे को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की सिपकेल D3 सैशे को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए। सिपकेल D3 सैशे को लेने के बाद यदि आप लैबोरेटरी में कोलेस्टरॉल की जाँच करवाते हैं, तो कोलेस्टरॉल टेस्ट के परिणाम प्रभावित हो सकते हैं। प्रेगनेंट महिलाओं और स्थनपान करा रही महिलाओं के लिए ज्यादा हाई डोज में विटामिन-D को लेना रिकमेंडेड नहीं है। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका सिपकेल D3 सैशे से संबन्धित कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.